ये राज्य सरकार का है?
जी, जो हम बिहार स्टेट से प्रेजेंट किए थे।
मतलब राज्य सरकार को आप रिप्रेजेंट करने गए। ये क्या सरकार ने आपको दिया है या आप खुद ही पसीना बहा बहा के खरीद?
जी, हमने खुद ही खरीदा है सर।
कितने की आती है?
ये राइफल है जो पंद्रह हज़ार की आती है और ये पिस्टल डेढ़ लाख की आती है।
हम्म
मेरा आर्थिक स्थिति खराब था तो हम स्पोर्ट्स को चल ज़िंदा रखने के लिए हमने मेहनत किया।
हम्म
साइकिल का पंक्चर बनाया, अभी हम मुर्गी पाल रहे हैं, बकरी पाल रहे हैं, बत्तख गन भी दे दिए हमको, रेंज भी दे दिए, कोच भी दे दिए, गोली देवे नहीं किए।
हम्म। ये क्या आती है गोली?
गोली मतलब सात सौ आठ सौ रुपये में आता है क्योंकि उसका रेट अप डाउन होते रहता है।
हम्म सही बात है।
तो पूरा मेंटल गेम है। अगर आपका दिमाग में हल्का सा भी कुछ मतलब कि डाउट आएगा तो शॉट आपका दस का लगने के जगह पे सात लग जाएगा, आठ लग जाएगा, जीरो भी लग सकता है।
मैं चाहूँगी एक बार आप गोली भी दिखा दीजिए, पता नहीं बहुत से लोग होंगे जिन्होंने देखी नहीं होगी आज तक। नमस्कार, मैं हूं पल्लवी राय, आप देख रहे हैं Bharat ek nayi soch. आज हम आपको भारत के एक ऐसे खिलाड़ी से मिलाएंगे जो सरकार की लापरवाही की वजह से आज यहां पर टिन सेट में प्रैक्टिस कर रहा है। मैं ये नहीं कह रही कि इनकी मेहनत में कोई कमी है, क्योंकि अगर मेहनत में कमी होती तो ये इतना सर्टिफिकेट मेरे पास नहीं होता। भैया नाम क्या है आपका?
उत्तम कुमार।
उत्तम जी। उत्तम जी ये बताइए कि 23 या 24 बार ओलंपिक में भारत हिस्सा ले चुका है, इस जो आप ट्रेनिंग लेते हैं आ, शूटिंग का, उसमें कितना ओलंपिक आया है भारत का?
जी। जी। भारत का मेडल मेडल अभी तक तो गोल्ड में एक ही आया था, वो अभिनव बिंद्रा जी दो हज़ार दो हज़ार आठ ईस्वी में लिए थे टेन मीटर एयर राइफल में।
हम्म हम्म कौन से कौन से 2000 में? 2008 में। हम्म
और उससे पहले राज्यवर्धन सिंह राठौर भी डबल ट्रैप में ब्रॉन्ज मेडल जीते थे।
हम्म डबल टैप क्या होता है?
और डबल ट्रैप होता है जो उड़ते हुए चिड़िया को मारा जाता है, मतलब उड़ते हुए टारगेट उसका रहता है, उसमें यूं करके चलता है।
अच्छा। हम्म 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 अच्छा।
हम्म, जिसमें हमारे बिहार के श्री आशीष सिंह भी खेलती हैं, जो कि अभी जमुई के विधायक भी हैं और कमनवेल्थ गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं।
हम्म हम्म तो मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि ओलंपिक में भारत 24 बार हिस्सा लेता है, 24 ना?
हम्म।
ओलंपिक में भारत 24 बार हिस्सा लेता है, और ये जो आप शूटिंग कर रहे हैं उसमें सिर्फ एक बार गोल्ड मेडल आया है, इतने 24 बार में सिर्फ एक बार।
जी। जी बिल्कुल। जी।
तो आखिर क्या कारण है कि आप लोग गोल्ड मेडल नहीं ला रहे हैं भारत के लिए, क्यों नहीं ला रहे हैं?
क- कारण तो मतलब बहुत सारे हैं, जैसे कि मान लिया बच्चों को जो संसाधन मिलना चाहिए छोटे से गांव के जो बच्चे को, क्योंकि करोड़ों की आबादी में एक ही गोल्ड मेडल है, करोड़ों अरबों की आबादी में, तो उस गोल्ड मेडल के पाने के लिए आपको करोड़ों आबादी अरबों आबादी में से एक ही को बच्चे को मिलेगा।
हम्म बताइए। हम्म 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 हम्म
तो बच्चे को तो आपको गांव से जा कर के उसको ढूंढ करके उसको लाना पड़ेगा।
हम्म।
तो इसके लिए आप समय समय पर प्रतियोगिता कराइएगा, जो बच्चे का टैलेंट अच्छा है उनको मतलब रा, राजनीतिक और ये मतलब संसाधन का मतलब को साइड कीजिए कि उनको किसी भी चीज़ में असुविधा ना हो।
आगे बढ़ाइए। सब कुछ किनारे हाँ। हम्म।
जैसा कि देखिए मेरे पास भी असुविधा का ही कारण देन है कि हम फार्म हाउस कर लिए हैं, नहीं तो अगर शूटिंग में मेरा बेहर
हाँ। क्या क्या खेले हैं आप? कहाँ कौन कौन सा गेम खेले और क्या क्या खेले हैं? अट्ठाईस गेम आप खेले हैं।
गेम तो मैम जी।
यहाँ पर इन्होंने एक पेपर दिया था मुझे जिसमें ये था कि 28 बार इन्होंने गेम खेला है।
जी।
ये राज्य सरकार का है?
जी।
मतलब राज्य सरकार को आप रिप्रेजेंट करने गए
जो हम बिहार स्टेट से प्रेजेंट किए थे।
हम्म।
जी।
तो बिहार राज्य को इन्होंने 28 बार रिप्रेजेंट किया है।
जी।
मानी ये कि 28 बार ये भारत बिहार को अपने कंधे पर संभाल रहे थे और बिहार ने ऐसे खिलाड़ी को क्या दिया है तो आप एक बार दिखा दीजिए। मैं इसीलिए बार बार कहती हूँ कि विदेशों में जब आप देखेंगे एक खिलाड़ी का जीवन तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। वहाँ पर आप एक बार गेम में जाते हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं तो एक अच्छी पुरस्कार राशि भी मिलती है और सम्मान भी मिलता है। आप 28 बार खेले हैं, मुझे बताइए कि पुरस्कार राशि के रूप में या आ, ये मैं बोलूँ कि आपको आगे बढ़ाने के लिए राज्य सरकार ने क्या कुछ किया है?
जी बिल्कुल। राज्य सरकार देखिए आगे बढ़ाने के लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन करोड़ों अरबों की वो रुपया खर्चा कर दिया, लेकिन उसको मतलब कि नहीं पहुंचा भी है, लेकिन उसका गलत मतलब कि उपयोग करना, मतलब जो हमको चाहिए वो नहीं मिलना या फिर जितना चाहिए उतना नहीं मिलना, इसी वजह से हमारा देश और राज्य पीछे चल रहा है।
हम्म। वो आप तक पहुंचा कि नहीं? हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे बड़ा मुद्दा यही है।
हम्म। यहाँ पे जहाँ पे आप हैं नालंदा में, नालंदा के ये शूटर हैं जो बिहार को रिप्रेजेंट करने जाते हैं, कभी कभी एक को बार देश को भी रिप्रेजेंट किए हैं, अभी नहीं कर पाए,
जी। नहीं नहीं, अभी देश को रिप्रेजेंट नहीं, अभी राज्य को रिप्रेजेंट करते हैं।
तो देश को भी रिप्रेजेंट करने की इच्छा है।
जी अभी तक तो इच्छा है, अभी तक हम इसमें संघर्ष भी कर रहे हैं।
तो यहाँ पे कितना स्टेडियम है, कैसा स्टेडियम है, जैसे आपको कैसा चीज़ का ट्रेनिंग के लिए क्या कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं? शूटिंग का नहीं पता इसलिए मैं स्टेडियम का इस्तेमाल कर रही हूँ शब्द का।
जी जी।
क्या बोलते हैं आपका जो ट्रेनिंग वाला एरिया होता है?
शूटिंग रेंज उसको बोला जाता है।
शूटिंग रेंज। तो आपके शूटिंग रेंज में बिहार में कितना क्या कौन कौन सा शूटिंग रेंज है और कैसा होना चाहिए एक अच्छे खिलाड़ी को उस काबिल बनाने के लिए?
जी। बिहार में शूटिंग रेंज अभी हरनौत के कल्याण बीघा जो गांव है, मुख्यमंत्री का जो गांव आता है, नीतीश कुमार जी का, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी उसको मतलब हाईटेक टेक्नोलॉजी से बनाए हैं।
हम्म। हम्म।
मतलब संसाधन की कोई कमी नहीं वहाँ, करोड़ों अरबों रुपया वहाँ खर्चा किया गया है।
हम्म।
बस उसका मिसयूज ये हो रहा है कि जितना बच्चों को चाहिए जो चीज़, वो सुविधा बच्चों को नहीं मिलता।
हम्म। उतना नहीं, जैसे कि
सरकार के खाते में सारे चीज़ हैं, गोली, राइफल, रेंज, कोचेज भी हैं, लेकिन बच्चों को वो चीज़ असुविधा हो रहा है कि बच्चों तक वो चीज़ पहुंच नहीं पा रहा, जिसके कारण बच्चे या तो फिर वो गांव के बच्चे हैं तो अपना आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, तो अपने आप को एक मतलब सीमा तक वो अपने आप को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उसके बाद वो फिर डायरेक्ट नीचे ही आ जाते हैं, क्योंकि आगे उसके ऊपर जाने के लिए उनको सपोर्ट नहीं मिलता।
हम्म। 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 तो ये ये उत्तम जी बताइए, ये जो आप ये गन खरीदे हैं, ये जो रिवॉल्वर खरीदे हैं, ये क्या सरकार ने आपको दिया है या आप खुद ही पसीना बहा बहा के खरीदे?
सपोर्ट जी, हमने खुद ही खरीदा है। सरकार का तो वहाँ जंग पड़ रहा है।
हम्म। ये कितने की आती है?
सरकार का जो ये राइफल है जो पंद्रह हज़ार की आती है और ये पिस्टल डेढ़ लाख की आती है।
हम्म।
जी,
कितने साल से खेल रहे हैं?
हम दो हज़ार चौदह से खेल रहे हैं।
हम्म। तो भैया ये जो खिलाड़ी हैं, इनको जब ये रिवॉल्वर खरीदनी थी, जब इनको ये लगा कि प्रैक्टिस करने के लिए एक अपने घर पे रिवॉल्वर होनी चाहिए, एक एक ऐसा, इसको क्या बोलते हैं, गन बोलते हैं, एक ऐसा राइफल गन होना चाहिए, तो वो कहाँ से आए?
हाँ, राइफल।
क्योंकि एक गरीब परिवार से आते हैं। तो देखिए इन्होंने इंतज़ाम कैसे किया। पहले तो ये आप रिम देख रहे होंगे पीछे, आपको शायद वीडियो में लगातार नज़र आ रहा होगा, पंचर बनाते थे भैया आप।
जी, पहले साइकिल का दुकान किए थे, उसमें पंचर बनाते थे और साइकिल रिपेयर करते थे।
हम्म। तो लोग मजाक नहीं बनाते थे कि भैया, लोग मजाक नहीं बनाते थे कि भाई तुम पंचर बनाते हो हैं और एक तरफ तुम अपने आप को खिलाड़ी बता रहे हो, तो खिलाड़ी कहीं पंचर बनाने वाला होगा, ऐसा बोलते नहीं थे?
जी नहीं, ऐसा इस तरह का comment नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे लोग आजकल समाज में शिक्षित हो गए हैं, तो वो जानते हैं कि इनका पार्ट टाइम ये काम है पंचर बनाना और ये अथी करना, मेन फोकस गेम पर था।
हम्म। हम्म।
और मेरा साइकिल का
तो मुझे बताइए, क्या जब आप खेलने जाते हैं तो वहाँ से कुछ ऐसा सरकार की तरफ से कोई ऐसी व्यवस्था नहीं होती क्या खिलाड़ी के लिए कि खाने भर का हो जाए, कि कमाना ना पड़े? मतलब मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर आप खाली रहेंगे तभी आप गेम में प्रैक्टिस कर करके अपने आप को और पारंगत बनाएंगे।
जी।
जब आप खेल के आएंगे फिर उसके बाद दिन भर धूप में बैठ के साइकिल का पंचर बनाएं, हवा टाइट करें, टायर बदलें, तो फिर प्रैक्टिस कैसे करेंगे? और जब दिन भर धूप में साइकिल का टायर सही करेंगे तो फिर कैसे अपने आप को पारंगत बनाएंगे, कैसे अच्छे खिलाड़ी बनेंगे?
जी, सबसे सबसे बड़ा हमारा सरकार का ये भी दोष है कि अगर जो बच्चे स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो उनको मतलब कि उस तरह से सपोर्ट करें कि वो बच्चे स्पोर्ट्स में ही ज़्यादा ध्यान दें।
हम्म। हम्म।
अन्यथा अब मान लिया मेरा आर्थिक स्थिति ख़राब था तो हम स्पोर्ट्स को चल ज़िंदा रखने के लिए हमने मेहनत किया, साइकिल का पंचर बनाया, अभी हम मुर्गी पाल रहे हैं, बकरी पाल रहे हैं, बत्तख पाल रहे हैं कि ताकि हम बेहतर कर सकें, क्योंकि मेरे पास इसके अलावा कोई अथी नहीं है, क्योंकि सरकार का कोई सपोर्ट नहीं है इसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
गोली खुद किनना है, राइफल पिस्टल खुद अथी करना है, तो और खेलने भी जाना है तो खुद का खर्चे से जाना है।
हम्म। हम्म। तो आपके इस फायरिंग रेंज में नहीं मिलती है रिवॉल्वर गोली?
तो रिवॉल्वर गोली मिलती है लेकिन ना के बराबर मिलती है,
हम्म। एक खिलाड़ी को एक दिन में कितनी गोली मिलेगी? अगर मिलती ही नहीं तो क्या सीखने जाते हैं फिर?
गोली मिलती ही नहीं है, मिलती ही नहीं है। बस वहाँ जाइए, आपका जो जो दस गोली बीस गोली आपके पास जितना क्षमता है उतना आपको चलाना चलाइए, नहीं तो फिर चलाइए घर, फिर कल जाइए,
तो क्या करने जाएं फिर वहाँ पे? अपनी गोली लेके जाएं?
अपनी गोली लेके जाइए।
गन वहाँ पे मिल जाएगी कि गन भी ले जाना?
गन गन वहाँ मिल जाती है।
हम्म।
गोली नहीं दे पाते।
गोली नहीं दे पाते हैं। और सबसे बड़ा सिस्टम इसमें गोली का है, क्योंकि हम आम तौर पर कहते हैं कि हमारा अगर हमारा तबीयत ख़राब है तो हम किसी मेडिकल स्टोर पर जाके हम उसका दवा का पूरा देख लें तो मेरा तबीयत तो ठीक होगा नहीं जब तक हम दवा खाएंगे नहीं।
हम्म। हम्म। जब तक दवा खाएंगे नहीं।
तो आप गन भी दे दिए हमको, रेंज भी दे दिए, कोच भी दे दिए, गोली देवे नहीं किए, तो हम फायरिंग कैसे करेंगे, हम कैसे जाके वहाँ लड़ेंगे?
हम्म। हम्म। वाह, सही कह रहे हैं।
इससे
देखिए भाई, खिलाड़ी का ये सवाल तो होगा कि बिल्डिंग आप बनवाएंगे, बेशक बनवाइए, बिल्डिंग भी बननी चाहिए, बिल्डिंग आप बनवा दीजिए, फायरिंग रेंज आप, रेंज भी आप बनवा दीजिए, रिवॉल्वर भी आप ले आइए, लेकिन जब गोलियां नहीं रहेगी तो चला के प्रैक्टिस कैसे किया जाएगा, ये तो बताइए। जब प्रैक्टिस ही नहीं करेगा बच्चा तो पारंगत कैसे बनेगा? जब प्रैक्टिस करेगा, खेलेगा बार बार, कभी गन, कभी जो गोली इधर मिस होगी उधर मिस होगी, तभी तो एक बार सेंटर पॉइंट पे लगेगी।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। अगर सरकार हम लोग का सपोर्ट करता तो आज हम लोग का मतलब कि अगर ठीक है हम स्ट्रगल करके हम इतना कर रहे हैं, अभी भी गेम को हम बचाए रखें, इतना कुछ करते हुए हम मतलब कि अभी प्रैक्टिस एक घंटा दो घंटा कर लेते हैं जाके, लेकिन रिकॉर्ड है कि मेरे पास अभी गोली भी ख़त्म होने वाला स्टॉक में होगा कुछ 500 गोली के आसपास।
हम्म। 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 हम्म।
तो बस गोली मतलब 700-800 रुपये में आता है, क्योंकि उसका रेट अप डाउन होते रहता है।
कितने की आती है गोली? हम्म।
तो पाँच सौ पाँच सौ गोली आती है जी।
आठ सौ में कितनी गोली? आठ सौ में पाँच सौ गोली।
पहले आते थे 400-500 रुपये का आती है, लेकिन मतलब इधर लॉकडाउन हुआ तो मतलब गोली का रेट बढ़ गया, क्योंकि बाहर से फ्लाइट आना जाना बंद हो गया था, इस कारण से सारा चीज़ बढ़ गया था उसका कीमत।
हम्म।
और हम सरकार को
तो सिर्फ आप खेलने के लिए पंचर बनाते हैं कि मैं खेल पाऊँ, मैं ये गन खरीद पाऊँ, मेरे पास ये रिवॉल्वर है कि ये जो गोलियां हैं, मैं चाहूँगी एक बार आप गोली भी दिखा दीजिए, पता नहीं बहुत से लोग होंगे जिन्होंने देखी नहीं होगी आज तक, मैं भी नहीं देखी हूँ।
जी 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 बिल्कुल जी। ये एयर का है और टू टू थ्री टू जो हम चलाते हैं उसका अलग गोली होता है।
ये किसका है?
ये एयर गन का है, ये मेड इन जर्मन का है।
वो कहाँ है? ये गन कहाँ है?
ये गन का, ये इस गन का जी।
इसका है। तो इसको ऐसे चिड़िया उड़ते हुए मारा जाता है।
नहीं नहीं, इसको चिड़िया नहीं मारा था, इसका बिल्कुल इंडोर स्टेडियम होता है जो कि फुल्ली ऐसी रहता है।
इसको हम्म।
कहते रहे सरकार इस पे करोड़ों रुपया खर्चा कर चुकी है।
हम्म। एसी लगवा दी है लेकिन गोली नहीं खरीद पा रहे।
एसी लगा हुआ, लाइट लगा हुआ, सब चीज़ लगा हुआ, उसका मतलब महीने का 5 लाख रुपया उसका मेंटेनेंस में है, लेकिन बच्चे का 10 रुपये का गोली नहीं मिलता है।
वाह। हम्म। हम्म।
सबसे बड़ा सरकार का यही सिस्टम खराब है। और सरकार इतना रुपया खर्चा करने के बाद भी सिस्टम फ्लॉप इसलिए कर हो गया कि थोड़ी सी अजानकारी, मतलब जानकारी अगर उसको होता तो इस चीज़ समस्या नहीं आता।
सही बात, सही बात।
अजानकारी के कारण ही कि बच्चे सही से शूट नहीं कर पाते, क्योंकि बच्चे के कभी टेंशन है कि गोली नहीं है मेरे पास, तो कभी जाने के लिए मेरे पास किराया नहीं है, एंट्री भेजने के लिए पैसा नहीं है, तो हमारे पास
हम्म। अच्छा, वहाँ पे जहाँ आपका फायरिंग रेंज है वहाँ पे एडमिशन लेने के लिए कुछ पैसा वगैरह देना पड़ता है या फ्री है?
नहीं नहीं, वो सब फ्री है, सारा चीज़ फ्री है, लेकिन बस सबसे बड़ा समस्या है गोली का।
हाँ। हाँ। गोली नहीं है, यही सबसे बड़ी समस्या है।
हाँ, और गोली है भी,
साहब एसी नहीं लगी होती वहाँ तो शायद कोई दिक्कत नहीं आती, क्योंकि प्रैक्टिस करने वाला ये खिलाड़ी आप दिखाइए तपती धूप में यहाँ पे खड़ा होकर टिन सेट में अपना ये जो प्रैक्टिस है वो कर ले रहा है।
कोई दिक्कत नहीं।
तो वहाँ पे एसी नहीं होती तो भी प्रैक्टिस हो जाता है ना, लेकिन गोली मिलनी चाहिए।
जी जी बिल्कुल, गोली मिलनी चाहिए।
आठ सौ रुपये नहीं है हमारी सरकारों के पास, इसीलिए वो खिलाड़ियों को गोली नहीं दे रहे। ये सिर्फ फायरिंग के खिलाड़ी हैं, शायद ये प्रैक्टिस करने वाले खिलाड़ी हैं। आप सोचिए जो वॉलीबॉल खेलते हैं, जो बैट बॉल खेलते हैं या जो और भी गेम खेलते हैं, उनको भी इसी तरीके की दिक्कत आती है।
हो सकता होगा, क्योंकि ये गेम है जो इंडिविजुअल है, वॉलीबॉल हो गया आपका, हॉकी हो गया, ये सब है टीम वर्क का गेम है।
हम्म हम्म हम्म
तो टीम में चलिए मान लिया कि दस खिलाड़ी हैं तो दस कोई इधर कोई इधर कर लेते हैं।
आपस में मैनेज।
इसमें है इंडिविजुअल, आपको जो करना जो खुद डिसाइड कीजिए।
हम्म
अब बताइए, ये पूरा मेंटल गेम है।
सही बात है।
अगर आपका दिमाग में हल्का सा भी कुछ मतलब कि डाउट आएगा तो शॉट आपका दस का लगने के जगह पे सात लग जाएगा, आठ लग जाएगा, जीरो भी लग सकता है।
हम्म
इतना कांस्टेंट गेम है ये कि आपको हर एक शॉट को यहाँ परफेक्ट मारना है।
हम्म हम्म
अगर आपका हल्का सा दिमाग में कंफ्यूज आएगा तो सात आठ जीरो भी लग सकता है, कोई अथी नहीं है। तो इसमें किसी का कुछ चलता नहीं है, बस जो है जो हमारा ही चलेगा। इसमें कोई पैरवी या कोई मतलब पैसा कुछ नहीं, कोई काम नहीं है। जितना काम करना तो हमको ही करना। तो हमारा मेंटल इतना स्ट्रांग हो, फिजिकल इतना स्ट्रांग हो कि हम सारा का सारा गोली इसमें हम सेट कर सकें।
हम्म हम्म सही बात है।
तो अब बताइए, एक बंदा इतना काम करते हुए, इतना चीज़ को हैंडल करते हुए, उसके बाद वो शूटिंग करेगा तो कितना सक्सेस होगा।
वही तो मैं कह रही हूँ कि 2014 से ये जो उत्तम है वो अपनी फायरिंग को बचाए रखने के लिए ये जो आप पीछे रिम देख रहे हैं, चौराहे पे साइकिल बनाते हैं। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो बिहार सरकार का ठप्पा लगा के, लोगो लगा के इनको खेलने के लिए तो भेज देती है, लेकिन जब ये खेल के वापस आते हैं तो ये कैसे जीते हैं उसके बारे में कभी नहीं सोचती। ये कभी नहीं सोचती कि ये गन खरीदने के लिए न जाने कितनी पंचर बनाए होंगे, न जाने कितने साइकिल के रिम सही की होगी, न जाने कितने घंटे पसीने बहाए होंगे, तब आज इनके पास ये गन है, ये गोली आ पा रही है। सरकार ने अपने स्टेडियम में जो फायरिंग रेंज बता रहे हैं, जो फायरिंग रेंज बनवाई है, वहाँ पर एसी ज़रूर लगवा दिया है, वहाँ पर बिल्डिंग ज़रूर खड़ा कर दी है, वहाँ पर गन ज़रूर ला कर रख दिए हैं, ताकि जब कोई टहलने घूमने हम जैसा कोई पत्रकार वहाँ पहुँच जाए तो दिखा दें कि हमारे पास सब कुछ है। लेकिन जब आप एक खिलाड़ी से जाएंगे ग्राउंड ज़ीरो पर पूछेंगे तो बोलेंगे कि हमारे पास बिल्डिंग है, हमारे पास एयर कंडीशन रूम है, हमारे पास गन है, लेकिन जो होना चाहिए वो गोली वो नहीं है। तो इनको देखिए, इनसे सीखिए और ये समझिए कि ना बंगले की ज़रूरत है ना एसी की ज़रूरत है, बस ज़रूरत है तो गोली की, जो आप नहीं दे रहे हैं।
जी बिल्कुल, गोली भी सरकार का कभी कभी आदेश होता है कि दस गोली देने के लिए।
हम्म
तो हमारा कहना है, हम हमको मतलब कि ज़रूरत है पाँच रोटी खाने के बाद हमारा पेट भरेगा।
हम्म
हमको एक रोटी दीजिएगा तो भूख कभी मिटेगा, तो हम कहाँ जा कर के लड़ाई लड़ेंगे।
हम्म
तो वही है कि अगर हमारा चालीस गोली का साठ गोली का मैच होता है अगर हम प्री नेशनल तक जाते हैं तो हमारा फोर्टी शॉट का मैच होता है, चालीस गोली का, और नेशनल के बाद साठ गोली का मैच होता है।
अच्छा, तो लगातार लगातार चलाना होता है,
जी जी, कंटिन्यू एक घंटे आपको टाइमिंग मिलेगा, उसी टाइमिंग में आपको पूरा गोली चलाना, हाँ चलाना, पूरा कॉन्सेंट्रेट दिमाग करके चलाना, सारा गोली को यहीं हिट करना।
पूरा साठ गोली चलाना।
अब आपका दिमाग जितना स्थिर रहेगा उतना गोली स्थिर रहेगा। जहाँ भी हल्का नर्वस कुछ भी उस तरह का मूवमेंट होगा तो गोली आपका भाग जाएगा। उससे है कि आपका पॉइंट कम होगा, पॉइंट कम होगा, आप मेडल तालिका में नहीं आइएगा, टॉप टेन में नहीं आइएगा, मतलब जितना आप इधर भागिएगा उतना आपका पोजीशन नीचे जाएगा।
सही बात है,
तो मतलब यही कारण है कि भारत के जितने भी खिलाड़ी हैं किसी भी सब्जेक्ट में हो, कहीं ना कहीं वो सरकार के कागज़ों पे ही शिकार हो जाते हैं और वो मैदान तक नहीं उतर पाते हैं।
खिलाड़ी हैं, सही बात है।
इसी कारण है कि हमारा देश पीछे जा रहा है गेम में।
हम्म,
खिलाड़ी के पास सब चीज़ है और वो बस गोली ही नहीं है और बस कुछ उसका मतलब कि माहौल में शिकार हो जाते हैं, वो करप्शन का शिकार हो जाते हैं, जिसके वजह से उनका मेंटल, सबसे बड़ा खिलाड़ी का मेंटल।
बस गोली ही नहीं है जो होनी।
अगर अगर आपका दिमाग स्ट्रांग हो और आपका फिजिकल स्ट्रांग हो तो आपको कोई गेम में कोई हरा नहीं सकता है।
सही बात है,
तो ये गेम है शूटिंग जैसा गेम है कि इंडिविजुअल गेम है, इसमें कोई टीम का कोई वर्क नहीं है, किसी का कोई वर्क नहीं है। तो अगर हमारा माइंड जितना स्थिर रहेगा हम उतना गोली मार पाएँ। अगर हम कहीं जाते हैं खेलने के लिए, हमको फ्लॉप हो, वहाँ फ्लॉप हो जाते हैं, तो मेरा आखिर न कारण मेरे में कुछ कमी रहा तभी तो हम फ्लॉप कर गए।
सही बात है। एक खिलाड़ी टूट जाता है जब वो गेम में हारता है।
तो
एक बात मैं कहना चाहती हूँ खेल मंत्री से, साहब आपको ये खिलाड़ी नज़र नहीं आते, ना जाने क्यों पत्रकारों को मिल जाते हैं। पत्रकार ये दिखाते हैं कि आपके देश के खिलाड़ी इतनी कठिनाई में अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन जब आपकी बारी आती है तो आपको ये लोग नज़र ही नहीं आते हैं। अभी ये कोई मेडल लेकर चले आए, इंटरनेशनल लेवल का कोई मेडल ला दे, ओलंपिक में मान लीजिए गोल्ड मेडल जीत के आ जाए, तो यहाँ पर जानते हैं ये जो इनके घर है यहाँ पर न जाने कितने नेता खड़े हो जाएंगे, न जाने कितने मंत्री खड़े हो जाएंगे और न जाने कितने खेल विभाग के अधिकारी खड़े हो जाएंगे। लेकिन आज जब इनको ज़रूरत है तो यहाँ पर कोई नहीं है, कोई जो मदद करता, कोई जो समझाता कि खेलना कैसे है। मान लीजिए ये जो अपना फायरिंग रेंज बता रहे हैं वहाँ पे कोच होंगे, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि नहीं होंगे, लेकिन वहाँ पे गोली नहीं है तो उनको सिखाया कैसे सीखते होंगे आप लोग, या घर से लेके जाते होंगे?
जी जी ठीक है, कोच हमारे सब चीज़ मेरे पास है, लेकिन गोली ही नहीं है तो फिर कौन क्या काम करेगा।
सही बात है,
सबसे बड़ा तो यहाँ गोली का खेल है, क्योंकि मैं हम जानते हैं कि हम शूटिंग करते हैं, लेकिन ना मेरे पास गोली है ना रिवॉल्वर भी है, लेकिन गोली नहीं है तो हम कहाँ आपको शूट करके दिखाएंगे।
गोली नहीं है, सही बात है,
अगर मेरे में टैलेंट है तो आप यहाँ पर हम टारगेट लगाइए, हम हिट करके दिखाते हैं, फिर आपको पता लगा कि हम खिलाड़ी हैं कि अनाड़ी हैं।
सही बात है। साहब देश की तस्वीर पता है कैसे बदलेगी? देश की तस्वीर ऐसे बदलेगी कि मेडल लाने से पहले आप खिलाड़ियों की तरफ देख लें। अगर आप मेडल लाने से पहले खिलाड़ियों की तरफ देखते तो एक खिलाड़ी ऐसे टिन सेट में ऐसे प्रैक्टिस नहीं कर रहा होता। तपती धूप में चिलचिलाती धूप में ये टिन सेट में खड़े होकर प्रैक्टिस करते हैं और प्रैक्टिस के बाद चौराहे पर खड़ा होकर पंचर बनाते हैं। जब ये पंचर बनाते होंगे और गलती से अगर कोई अधिकारी या मंत्री वहाँ से गुजरता होगा तो पक्का शर्मा के अपना आंख नीचे कर देता होगा, क्योंकि वो जानता होगा कि बिहार को रिप्रेजेंट करने वाले ये उत्तम जाते तो हैं, बिहार के नाम पर खेलने तो जाते हैं, लेकिन बिहार उन्हें कुछ नहीं देता। बिहार उन्हें एक रिवॉल्वर और गन थमा देता है, लेकिन गोली खरीदने भर की औकात नहीं होती उनके पास कि वो दे दें। इसलिए वो यहाँ पर ऐसे तड़प रहे हैं और उनको बुरा भी लगता होगा। कभी-कभी जब वो मेडल और शील्ड नहीं ला पाते होंगे तो उन्हें ये लगता होगा कि मेरी तपस्या में कोई कमी है, मैं शायद बढ़िया खिलाड़ी नहीं हूँ इसलिए शील्ड नहीं ला पा रहा हूँ, जबकि इनकी तपस्या में कोई कमी नहीं है। तपस्या में अगर कमी है तो वो सरकारों की, क्योंकि उनकी अनदेखी की वजह से खिलाड़ी मरते जा रहे हैं और इसलिए मर रहे हैं क्योंकि उन्हें ऐसी व्यवस्थाएं मिल रही हैं। धन्यवाद। मैं पल्लवी राय, आप देख रहे हैं भारत एक नई सोच। अब अगर किसी को मेडल और शील्ड मिलेगा, टीवी पर उनका बड़ा-बड़ा चेहरा दिखाया जाएगा, तो ताली मत बजाइएगा। एक बार इस वीडियो को देखिएगा और समझिएगा कि जब खिलाड़ी प्रैक्टिस करता है तो उसको पूछता कोई नहीं है, और जब मेडल और शील्ड आ जाता है तो ताली बजाते हैं और कहते हैं कि हमारे ही वजह से तो मिला है। धन्यवाद। हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पाइए सबसे पहले हमारे ऐप से। हमारे ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाइए और हमारे ऐप को इंस्टॉल करिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है।